Hlo friends, welcome to industrial E and engineering. दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे Megger किस तरह से किया जाता है। तो आज दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास एक मोटर फीडर है जिसमें केबल लगा हुआ है और जो हमारा मोटर टर्मिनल को जाकर लगता है। तो इस केबल का दोस्तों हम लोग आज इस Megger के हेल्प से IR value को मेजर करेंगे और PI Value को मेजर करेंगे। ये सब दोस्तों कंप्लीट वीडियो आपको इसके तहत आप इस वीडियो के हेल्प से जान सकेंगे दोस्तों कि Megger कैसे करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम जो Megger करेंगे इसमें जो भी केबल दिख रहे हैं तो आर वाई बी फेज होते हैं। तो तीनों फेज को पहले एक एक करके हम अर्थ के रेस्पेक्ट में मेजर करेंगे। Then दोस्तों उसके बाद हम दोनों फेज को आर वाई, वाई बी और आर बी को करेंगे। Then after दोस्तों हम PI Value निकालेंगे दोनों फेज के बीच, आर वाई, वाई बी और हमारा आर बी के रिस्पेक्ट में। तो चलिए दोस्तों एक एक करके हम देखते हैं Megger को किस तरह से यूज करते हैं, IR value निकालते हैं, PI Value निकालते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम फेज और अर्थ के बीच में करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं दोस्तों ये Megger को हम कनेक्ट कर लिए हैं आर और अर्थ के बीच में। एक हमारा फेज हो गया आर फेज और अर्थ के बीच में। अब यहाँ पे हम पुश बटन को पुश करेंगे जिसके हेल्प से Megger वैल्यू को हम मेजर करेंगे, IR value को। तो सबसे पहले दोस्तों इस Megger में आपको मेक श्योर करना है कि कितने वोल्टेज पे आपको इंसुलेशन रेजिस्टेंस को चेक करना है। तो हमने दोस्तों अब जैसा कि देख सकते हैं फाइव के बी पे इसे ट्यून कर रखा है। तो फाइव के बी हम इस जो केबल है इसको हम दे रहे हैं और जिसकी हेल्प से हम IR value को निकालेंगे। तो अभी दोस्तों हम एक मिनट तक वेट करेंगे और देखेंगे कि हमारा IR value कितना आया। और इस वैल्यू को देखकर आप इमेजिन कर सकते हैं और अनुमान लगा सकते हैं और कैलकुलेटिव वैल्यू भी होता है दोस्तों, जिसकी हेल्प से आप कंपेयर करके पता कर सकते हैं कि जो हमारा केबल है उसका इंसुलेशन जो है अच्छा है या ख़राब है। तो अभी देख सकते हैं चालीस सेकेंड हो गए हैं, twenty one point four giga ohm दिखा रहा है अभी। ये ग्रेजुअली दोस्तों बढ़ेगा जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा। तो आपको दोस्तों जो मेजर करना है जो भी IR value, उसको हमें एक मिनट का वैल्यू को मेजर करना है। एक मिनट तक देखते हैं क्या वैल्यू कुछ हमारा दिखाता है इस Megger के हेल्प से। तो एक मिनट हो गया दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं twenty point nine giga ohm दिखा रहा है हमारा एक मिनट टाइम के लिए। तो आर और अर्थ के बीच में जो हमारा हुआ है, एक पहला फेज और दूसरा अर्थ के बीच में। अभी हम कर रहे हैं दोस्तों वाई फेज और हमारा अर्थ के रिस्पेक्ट में। फिर से दोस्तों ये जो Megger है इसको हम पुश बटन के हेल्प से पुश करेंगे और Megger को हम ऑन करेंगे फाइव के बी पे। अब देख सकते हैं वोल्टेज इनिशियली जब आप फेज चेंज कर रहे हैं तो ये जीरो हो जाता है। दोस्तों इस Megger में एक ये फैसिलिटी है कि ऑटो आपका डिस्चार्ज दिया गया है। ये हमारा फाइव के बी तक बिल्ड वोल्टेज होता है जो ऑटोमेटिकली आपको डिस्चार्ज, अगर आप फेज चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये आपका Megger डिस्चार्ज वोल्टेज को कर देता है, जीरो कर देता है। तो अभी देख सकते हैं हमारा वाई और अर्थ के रिस्पेक्ट में हो रहा है। अर्थ वाले टर्मिनल दोस्तों आपको नहीं दिख रहा होगा, ये हमें नीचे से जो केबल गई हुई है उसमें हमने अर्थ स्ट्रिप में लगा रखा है दोस्तों। तो अभी आप देख सकते हैं 30 सेकंड बाद 21.7 गीगा ओम दिखा रहा है हमारा। ये ग्रेजुअली टाइम टाइम जैसे जैसे बढ़ेगा ऐसे ऐसे हमारा दोस्तों रेजिस्टेंस वैल्यू भी बढ़ेगा। तो आपको दोस्तों वेट करना है एक मिनट तक कि कितना वैल्यू हमारा Megger दिखा रहा है वाई और अर्थ के रिस्पेक्ट में। जैसा कि देख सकते हैं वाई फेज में कनेक्ट है हमारा रेड प्रोब और ब्लैक वाला जो है अर्थ के रिस्पेक्ट में हमारा कनेक्टेड है। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों 58 सेकेंड हो चुका है। ये हमारा वन मिनट में दोस्तों जो दिखा रहा है वैल्यू वो है 23.1 गीगा ओम। तो ये हो गया दोस्तों हमारा वाई फेज और अर्थ के रिस्पेक्ट में वाई फेज। अब हम चेक करते हैं बी फेज को अर्थ के रिस्पेक्ट में। फिर से हमें as it is push button को पुश करना है और फिर से रिलीज कर देना है। फिर से दोस्तों एक मिनट तक आपको वेट करना है कि वैल्यू कितना हमारा बिल्डअप होता है। दोस्तों आप चाहे तो इस वीडियो को स्किप करके देख ले, सो that जो आपको जो कॉन्सेप्ट है अल्टीमेटली मिल जाए लास्ट में, क्योंकि वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो। तो अभी जो हम ले रहे हैं दोस्तों वाई फेज और अर्थ के रिस्पेक्ट में, तो हमारा अभी twenty nine thirty second as a जैसे जैसे हमारा टाइम जो बढ़ेगा दोस्तों उस तरह से हमारा रेजिस्टेंस जो वैल्यू है I R value megger में वो भी ग्रेजुअली बढ़ेगा। तो आपको जो मेजर करना है दोस्तों हमारे I R value वो वन मिनट का करना है। तो अभी देखते हैं दोस्तों कहाँ तक हमारा जो है वोल्टेज के रिस्पेक्ट में हमारा जो I R value है कितना दिखा रहा है। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों एक मिनट हो गया, 20.1 गीगा ओम दिखाया हमारा वाई सॉरी बी फेज और अर्थ के रिस्पेक्ट में। अब दोस्तों हम फेज टू फेज करेंगे, I R value सबसे पहले निकालेंगे। तो अब हम उस प्रोब को लेकर चेंज करते हैं, ब्लैक वाले को लगाते हैं वाई में और रेड वाले को लगाएंगे हम दोस्तों आर में, सो that हम are to Y phase आप मेजर कर सके I R value. और फिर से दोस्तों एज it is आपको पुश करना है और एक मिनट तक वेट करना है। फिर वैल्यू देखते हैं कितना हमारा बिल्डअप हो पा रहा है, I R value जो हमारा Megger के हेल्प से कितना मेजर कर पा रहा है। तो आप देखेंगे दोस्तों ये हमारा वोल्टेज बिल्डअप हो रहा है धीरे धीरे ग्रेजुअली आपको फाइव के बी तक, और ये हमारा जो रेजिस्टेंस वैल्यू है वो आपका इंसुलेशन जो दिखाएगा वो हमारा ग्रेजुअली बढ़ रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं आर और वाई फेज का हम अभी I R value को मेजर कर रहे हैं दोस्तों। तो एक मिनट तक आपको फिर से वेट करना है दोस्तों और देखना है कितना हमारा I R value आया है। और दोस्तों इन सब जो भी आपको डाटा मिला उसको एक पेपर पे नोट करें, सो जो लास्ट में है आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है। मैं आपको ऐसे समझाऊंगा भी दोस्तों पेपर पे।
अभी बयालीस सेकेंड हो चुके हैं। ग्रेजुअली आपका टाइम बढ़ रहा है और ग्रेजुअली आपका रेजिस्टेंस वैल्यू भी बढ़ रहा है दोस्तों। दोस्तों ये जो वैल्यू होता है इसका एक फार्मूला होता है वन प्लस बी, जो आपका सिक्स पॉइंट सिक्स के बी का है तो सिक्स पॉइंट सिक्स जो हो गया और प्लस में वन जो भी आया हमारा दोस्तों सात सौ साठ मेगा ओम से ज़्यादा वैल्यू आना चाहिए। आप देख सकते हैं forty one point seven giga ohms आ रहा है। अगर सेवन सिक्सटी आपका मेगा ओम से ज़्यादा वैल्यू आ रहा है इट मीन्स आपका केबल का इंसुलेशन सही है। तो ये हमारा दोस्तों हो गया आर और वाई फेज के बीच में। अब हम कर रहे हैं वाई और बी फेज के रिस्पेक्ट में। फिर से आप पुश करना है बटन को और फिर एक मिनट तक आपको वेट करना है दोस्तों, जब तक हमारा वाई और बी फेज के रेस्पेक्ट में आपका I R value megger दिखाना दे। अब देख सकते हैं ग्रेजुअली हमारा टाइम के साथ साथ जो हमारा वोल्टेज बिल्डअप हो रहा है और आपका लास्ट में एक मिनट बाद आपका ऑटोमेटिकली जो I R value है उसको भी दिखाएगा दोस्तों। दोस्तों जो I R value है वो जितना ज़्यादा वैल्यू रहा गीगा ओम में है और अच्छी बात है, जितना ज़्यादा वैल्यू दिखाएगा उतना ज़्यादा आपका अच्छा केबल का इंसुलेशन है और केबल का इंसुलेशन अच्छा होना बहुत ही अच्छी बात है। तो अभी देख सकते हैं दोस्तों 48.7 गीगा ओम हमारा दिखा रहा है वाई और बी फेज के रिस्पेक्ट में, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब दोस्तों हम चेक करते हैं आर फेज और हमारा बी फेज के रिस्पेक्ट में कि I R value कितना दिखा रहा है इस Megger के हेल्प से। फिर से हम पुश बटन को पुश करेंगे। दोस्तों ये पुश बटन जब पुश करते हैं तो थोड़ी देर के लिए एक सेकंड के लिए आपको होल्ड करना पड़ता है पुश करके, फिर रिलीज करना पड़ता है। तो अब ये वोल्टेज जो है बिल्डअप ग्रेजुअली होता है, फिर आपका मेजर Megger जो है वैल्यू को मेजर करता है और आपको दिखाता है। फिर से आपको दोस्तों एक मिनट तक वेट करना होगा और देखना होगा कि वैल्यू हमारा Megger जो है कितना दिखा रहा है। और सबको दोस्तों आपको डाटा को एक पेपर पे लिख के रखना है, सो that जो बाद में जो आप कंपेयर करेंगे उससे आपका दोस्तों केबल का स्टेटस पता चल सके।
दोस्तों ये एक हाई वोल्टेज है, इससे आपको सावधानी बरतना है, किसी को आसपास न रहे, जिस एंड में आप अगर कर रहे हैं उस एंड में कोई भी बंदा खड़े नहीं रहे। आप देख सकते हैं दोस्तों एक मिनट बाद हमारा 51.5 गीगा ओम दिखा रहा है दोस्तों आर और बी फेज के रिस्पेक्ट का I R value. अब दोस्तों हम तीनों फेज का अर्थ के रिस्पेक्ट में और तीनों फेज को फेज के रिस्पेक्ट में हम वैल्यू कर लिए। अब हमारा काम है दोस्तों PI Value को निकालना। तो अब दोस्तों हम PI Value को निकालेंगे। तो सबसे पहले नॉब को सिलेक्ट करना है पी आई में, और जो वोल्टेज हमारा फाइव के भी रहेगा। फिर पुश बटन के हेल्प से आपको इस Megger में जो है सेलेक्ट करना है और आपको स्टार्ट करना है। तो हमने पुश कर दिया दोस्तों। अब जो ये PI Value है दोस्तों हमारा जो दिखा रहा है, तो सबसे पहले हम दो फेज के बीच ले रहे हैं। सपोज हमने ले रहा है दोस्तों आर और वाई फेज के बीच में, तो ये जो PI Value है दोस्तों वो दस मिनट का हमारा लेता है। तो जो PI Value का कैलकुलेशन किया जाता है दोस्तों, तो जो भी हमारा I R value अगर आप निकाल रहे हैं तो पहले दस मिनट का I R value को अगर एक मिनट का I R value से डिवाइड करेंगे तो जो वैल्यू आपका आएगा वो हमारा PI Value कहलाता है। तो इसमें दोस्तों बेसिकली अभी जो हम कर रहे हैं Megger में देख सकते हैं आर वाई आर और वाई फेज के बीच में, तो इसमें क्या है हमने डायरेक्टली PI Value में सेलेक्ट करा तो ये Megger जो है ऑटोमेटिकली दस मिनट का टाइम को सेट कर लेगा दोस्तों, और ये जो रीडिंग है आपका ग्रेजुअली जो है आपका दस मिनट के बाद आपको दिखा देगा। तो इसमें बेसिकली जो कैलकुलेट करता है दोस्तों कि दस मिनट का जो भी आपका I R value होता है उसको एक मिनट का I R value से डिवाइड कर देता है। तो ये कंटिन्यूसली हमारा Megger दस मिनट तक रीड करेगा वैल्यू को और आपको कंटिन्यू फाइनली आपको PI Value नीचे में दिखा देगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कि PI Value हमारा कितना आ रहा है दोस्तों। PI Value का जो दोस्तों बेसिकली रेंज होता है वो हमारा एक से दो के बीच में होता है, जिसको हम पोलराइजेशन इंडेक्स बोलते हैं। तो देखते हैं दोस्तों कि हमारा PI Value कितना दिखा रहा है। तो आप देख सकते हैं अभी हम नौ स्किप करके आपको दिखा रहे हैं, नौ मिनट पैंतीस सेकंड के बाद हमारा 53.8 गीगा ओम दिखा रहा है, और नीचे देखेंगे तो PI Value भी दिखा रहा है दोस्तों। तो ये ग्रेजुअली जैसे जैसे हमारा जो I R value बढ़ेगा उस तरह से हमारा PI Value भी बढ़ेगा। तो हम देखते हैं दस मिनट के बाद कितना दोस्तों हमारा ये जो है Megger PI Value को दिखाता है। ये हमारे कनेक्शंस हो गए जो हमारा आर और वाई फेज के बीच में हम PI Value को मेजर कर रहे हैं इस Megger के हेल्प से। तो अभी देख सकते हो दोस्तों जो हमारा नौ बजकर अभी दस मिनट हो गए। दस मिनट के बाद आप नीचे देख सकते हैं जो PI Value है हमारा वन पॉइंट टू जीरो दिखा रहा है, जो कि आपका एक से दो के बीच में है। तो ये हमारा हो गया दोस्तों आर और वाई फेज के PI Value. अब देखते हैं दोस्तों हम दूसरा फेज के बीच के PI Value को। अब दोस्तों हम वाई और बी फेज में लगा लिए हैं, फिर से हम इसे ऑन करते हैं फाइव के वी पे और पी आई में ऑलरेडी सिलेक्टेड है। आप देख सकते हैं वाई और बी फेज का हम PI Value को मेजर करते हैं। फिर से आपको पुश बटन को पुश करना है और दस मिनट तक दोस्तों आपको वेट करना है। अभी देख सकते हैं आप वैल्यू जो हमारा चेंज होना शुरू हो गया है। तो आपको फिर से दोस्तों जो वाई और बी के बीच लेंगे वो हमारा दस मिनट का भी तक आपको वेट करना होगा। फिर ये Megger ऑटोमेटिकली आपको दस मिनट के वैल्यू को जो I R value होगा उसको एक मिनट का I R value से डिवाइड करेगा, जो वैल्यू आएगा आपको वो हमारा दिखाएगा कि हमारा जो Megger है वो आपको PI Value इतना दिखा रहा है। तो अब दोस्तों वेट करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो PI Value Megger की हेल्प से कितना मेजर कर पाता है।
जैसा कि आप देख सकते हैं वाई और बी फेज के रिस्पेक्ट में हमारा PI Value measure किया जा रहा है। तो अभी चौंतीस सेकंड हुआ दोस्तों। अभी हम इसे स्किप करके आगे आपको दिखाते हैं दस मिनट के करीब। तो अभी आप देख सकते हैं नौ मिनट छब्बीस सेकंड के बाद हमारा forty point something giga ohms में वैल्यू दिखा रहा है दोस्तों आपका। तो दोस्तों ये हमारा दस मिनट तक चलेगा रीडिंग और आप मेजर कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये कंटिन्यूसली मेजर हमारा करता है रीडिंग तो आप एक मिनट के करीब आप देख सकते हैं कि हमारा जो IR वैल्यू आया उसको आप नोट कर ले और फाइनल में जो दस मिनट के बाद IR वैल्यू दिखा रहा है उसको डिवाइड कर दो वन मिनट के वैल्यू से, तो आपको आप भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि PI Value आपका कितना है। बट Megger में ऑलरेडी प्रोग्राम किया रहा था दोस्तों, जो आपको डिवाइड करके जो भी वैल्यू पी आई का हो कैलकुलेट करके आपको बताता है। तो अभी आप देख सकते हैं दस मिनट बाद जो भरा वैल्यू दिखा रहा है forty one point five giga ohm दिखा रहा है। अगर अगर PI Value की बात करें तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव दिखा रहा है दोस्तों। दोस्तों ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव है जो कि हमारा वन से कम है, तो इसका एक प्रॉब्लम हो सकता है कि केबल का इंसुलेशन में कुछ प्रॉब्लम है या आप जो कनेक्शंस किए हैं वो हमारा लूज हो सकता है। ये हमारा जैसे वाई और बी फेज के बीच में जो देख रहे हैं प्रोब है वो हमारा प्रॉपर तरीके से टाइट नहीं है, इसकी वजह से हमारा जो वैल्यू है कम आ सकता है। तो इसे आप फिर से एक बार कनेक्ट करके फिर से आप चेक कर सकते हैं। तो कुछ इसी तरह से हमारा PI Value measure होता है दोस्तों। अब हम जो दोस्तों है इसके बाद दूसरे फेज का चेक करते हैं। तो अभी हम चेक कर रहे हैं दोस्तों आर और बी फेज का। तो फिर से एज it is हम पुश बटन को पुश करेंगे और दस मिनट तक दोस्तों हम रीडिंग को देखेंगे क्या वैल्यू हमारा अल्टीमेटली हमारा निकल कर आ रहा है। तो ये आप देख सकते हैं सात सेकेंड हो चुका है और हमारा जो वैल्यू है आपका दिखाना शुरू कर दिया है। तो ये आप वेट करते हैं और देखते हैं। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों नौ मिनट चौंतीस सेकेंड बाद जो हमारा sixty point four giga ohms के करीब है और ये ग्रेजुअली टाइम के हिसाब से हमारा आर और बी फेज के जो PI Value है वो बढ़ रहा है। देखते हैं दोस्तों कि दस मिनट बाद हमारा जो PI Value है वो कितना दिखा रहा है। तो अभी देख सकते हो दोस्तों जो PI Value हमारा वन पॉइंट टू एट है आपका, तो इससे हमारा ये वन और टू के बीच है, तो इससे आप बोल सकते हैं कि जो हमारा आपका आर और बी फेज का जो PI Value है वो सही है। कुछ इस तरह से दोस्तों हम Megger के हेल्प से IR वैल्यू और PI Value को मेजर करते हैं। अब दोस्तों जिस जिस वैल्यू को हमने मेजर किया है उसको पेपर पर लिखकर आप कंपेयर कर सकते हैं कि हमारा वैल्यू में क्या चेंजेस है। तो आप देख सकते हैं कि हमने पेपर पर लिख रखा है दोस्तों और कंपेयर कर ले दोस्तों। अगर दोस्तों अच्छा वीडियो लगा तो सब्सक्राइब हमारे चैनल को जरूर करें। Thank you so much दोस्तों।